माराश की राजरीती के बड़े चेहरे संजे निरूपम शिर्द सेना शिन्दे गुट में शामिल हो सकते हैं कॉंग्रस से 6 साल के लिए बर्खास किये जाने के बाद संजे निरूपम सुभे 11.30 बजे प्रेस कॉंफरेंस करने वाले हैं जिसमें वो कॉंग्रस पार्टी को छोड़ने का ये बड़ा एलान कर सकते हैं हालां कि वो किस पार्टी में शामिल होंगे इस पस्रस्पेंस बरकरार है मगर सूत्रों का यही दावा है कि निरूपम शिर्द सेना यानि की शिन्दे गुट का दामन थाम सकते हैं संजे निरूपम ने कॉंग्रस पर भी निशाना साधिते हुए एक ट्वीट किया है जिसमें की नाराजगी साफ जाहिर हो रही है तो कॉंग्रस से निकाले जाने के बाद संजे निरूपम ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक से राखुल गांधी के साथ अपनी प्रोफाइल फोटो हटा ली है और बायो भी बदल दिया है तो देखिए जानकारी यही मिल पा रही है कि संजे निरूपम शिंदे गुट में शामिल हो सकते हैं आस उबह सड़े बज़े वो प्रेस कॉंफरेंस करेंगे नाराजगी जो है वो काई दिनों से जाहिर भी कर रहे हैं और ऐसे में अब देखिए कि किस तरीके से उन्होंने अपना बायो भी चेंज कर लिया है तो बताईए जा रहा है कि उत्तर पश्चमी मुंबाई की लोकसबा सीच से टिकट ना मिलने से संजे निरूपम लगाता नाराज चल रहे थे और उन्होंने ये बात जग जाहिर भी की थी लेकिन तमाम गती विदियों के वज़े से उन्हें कॉंग्रिस से 6 साल के लिए निश्कासित कर दिया गया लेकिन अब बहां से शिर्फ सेना उदब अपना उमीदबार उतारने के संजे निरूपम ने खुलकर बागी तेवर दिखाने शुरू कर दिये थे उन्होंने कॉंग्रिस सेना के शिंदे गुट का दामन वो थाम सकते हैं आज बकाइदा प्रेस कॉंफिन्स कर सकते हैं और बड़ा एलान कर सकते हैं कि जिस तरीके से कॉंग्रिस की तरफ से उन पर ये आक्शन लिया गया है और तिकट ना मिलने के टीस है वो लगातार सामने आ रही है पिहार जेल से 181 दिन के बाद रिया हुए आम आधी पार्टी संजे सिंग जेल से बहार निकलते ही बोले किसी से ड़ने वाले नहीं कि जस्न का वक्त नहीं है जंग का वक्त है संजे निरुपम को कॉंग्रस ने छे साल के लिए निश्कास्त किया पार्टी अध्याश मलिक अर्जुन खरके ने पार्टी विरोती गदिविदियों में निरुपम के शामित होने क्या रूप लगाए मतुरा लोगसभा सीच से आज रामांगिं करेंगे माम मालनी एसीयन योगी भी रहेंगे मौझूद चुनावी सभा को संबोदित करेंगे योगी वीज़पी कारकरता चुनावी सभा को सफल बनाने इंतजामों में चुछिश कच्ची घानी सरसु तेल और रिफाइंड सोयबी नॉय चुनो सही रसकार न्यूज एचिन इंडिया देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ मौरे का ठाकुर और शुर्बात इस वक्त की बहुत बड़ी ख़बर आपको बतार दे दिलिश और आप घोटाले में पिछले साल गिरफतार हुए आमाधी पार्टी की नेता और संजे सिंग को जमानत मिल गई है बीती राथ जैसे ही वो तिहाड जेल से बाहर निकले तो पार्टी कारेकरताओं के हुजूम ने उन्हें घेर लिया जैसे संजे सिंग को कारेकरताओं से शीच रहने की अपील करनी पड़ी जेल से निकल कर संजे सिंग सीधे अरविंद केश जिवाल के घर पहुचे और उनकी पत्मी से मुलाकात की वहां से वो पार्टी दफ्तर गए जहाँ पर उनका जोर्दा स्वागत किया गया पार्टी दफ्तर में उन्होंने कारेकरताओं संबोधित किया है और बीजे पी पर जमकरवर से संजे सिंग ने दो टूक कह दिया कि जेल के ताले टूटेंगे अरविंद केश जिवाल सिसो दिया और सतेंदर जएन जल्द बाहा निकलेंगे लेकिन बीजे पी ने आब आदमी पार्टी के जर्शन पर सवाल खड़े कर दियें संजे सिंग जो है बेल पर बाहर आ चुके हैं कुछ रर्तों के साथ उन्हें बेल मिली है लेकिन उसके बाद आप देख पा रहे हैं आब आदमी पार्टी के कारे करताओं में एक नया जोश देखने को मिल रहा है संजे सिंग ने अर्विन केजरिवाल की पत्नी मनीज सिसोधिया की पत्नी से मुलाकात की के बाद वो आब आदमी पार्टी के दफ्तर भी पहुँचे जहां पर उनका जोड़ दागत किया गया संजे सिंग की तरफ से साथ तोर पर ये दावा किया जा रहा है कि हम डरने वाले नहीं अर्विन केजरिवाल मनीज सिसोधिया सतेंद्र जैन ये सारे पूरी इमानदारी के साथ बाहर निकलेंगे और जेल के ताले तूटेंगे हमारे नेता सौ प्रतिसत इमानदार है और उनको दबाने डराने जुकाने लाठी चलाने मुकदमे लिखने और जेल भेजने की कोशी से बंद करो चस्ट का वक्त नहीं है जंग का वक्त है संगर्ज के लिए तयार हो जाओ जम के लड़ेंगे हलाकि मिली बेल है वो शराब घोटाले से रिहा नहीं हुए लेकिन उत्सो ऐसा मना रहे हैं लोग जैसे लगता है कि पूरे सराब कांड से बरी हो गए सर्थ सर्थ के साथ उनको कोट ने बेल दिया है केस चल रहा है संग्री अर्विद केजिवाल खुद शराब गोटाले की आरोप में जेल में बनन है ऐसे में संजे सिंग्ग ने अर्विद केजिवाल की पती सुरीता केजिवाल से सीम आवास पर मुलाकात की ए संजे सिंग ने उनके पैर चुकर उनका आशिरबाद लिया करी 10 मिनट की मुलाकात के बाद संजे सिंग आम आदी पार्टी के दफ्तर रवाना हो गए वो दिल्ली के पूर्वू पूंत्री मनीस्ति सोधिया के घर भी पहुंचे वहाँ पर भी उन्होंने सिसोधिया की पत्नी मनीस्ति सोधिया सतेंदर ज्यान रिहा नहीं होते हैं तब तक कोई जश्ट नहीं मना जाएगा अनिता जी क्या कहना चाहेंगी पहला रेक्शन 6 महीने बाद घर पहुंचे हैं आपने ये पूरा 6 महीने का क्या फर्क देखते हैं तब में और अब में नहीं 6 महीने में जैसे संजे जी नहीं थे तो घर में थोड़ा सा था लेकिन जैसे वह बाहर आये वह बड़े भाई जो अर्विन जी है जो पूरा दाव उन्होंने हम लोकि समाला था तो पहले हम सुनीता से मिले फिर इसके बाद वह पाटी आफिस गया जो कारकरता निरास थे उनके अंदर उर्जा भरने का काम किया उन्होंने जिनका भासर सबने सुना और करकरतों के अंदर खुब उर्जा हुई फिर हम सीमा भावी से मिलें गए उनका भी हाल चाल लिए और इसके बाद हम अपने घर पे आए घर पे भी बहुत सारे कार करता थे जो कि एक प्रिवार में सब लोग है एक लंबा टाइम जेल में उनने बिताया नई स्वागत नहीं बस एक जैसे अभी स्वागत का समय नहीं है और जब तक हमारे तीन भाई है अभी जेल में है आर्वींजी मनीजी और सतेचल जैवा बाहर नहीं आते तो कोई मतब स्वागत और संजे सिंग के जेल जाने के बाद अपने बाल और दाड़ी ना कटवाने झाल झाल तर दうんत्स है झाल झाल